ओम स्री गनेशाय नमह नमस्कार मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है धनू मकर एस्पेसल में तो आईए आज के वीडियो की सुरुआत करते हैं और जानते हैं पूरे बिस्तार से कि मकर रासी वालों के लिए आज का दिन यनी की 18 जून 2020 करते हैं कैसा भी इतने वाला है अगर आप ये साड़ी बाते जानना चाहते हैं तो बड़े ही ध्यान से इस वीडियो को आप सुनते रहें दोस्तों वीडियो के लाश्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग भाग्यशाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रियास करें ताकि आपका समय बेहतर और शांदार हो सके तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके दामपत्ते जीवन के बाड़े में दोस्तों बैबाहिक जीवन के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान्य है ना ज्यादा बेहतर ना ज्यादा खराब आज के दिन किसी भी पुरानी बात पर अपने जीवन साथी से आप बहस बिल्कुल भी न करें क्योंकि आज के दिन अगर आप उनसे बहस करते हो तो आपका दामपत्ते जीवन आपका बैबाहिक जीवन खराब हो जाएगा इसके बाद है आपका कामकाज दोस्तों कामकाज के दृष्टी कौन से भी आपका शमय सामाणने से काफी ज्यादा नीचे है आज के दिन अपने कामकाज के वजह से अगर आप यात्रा करते हो तो यात्रा करने के पीछे आपका जो उद्दिस है उस उद्दिस की पुरती न तो प्डेम शंबंद के दृष्टी कौन से भी आपका श्मय ज्यादा अच्छा नहीं रहने वाला है आज के दिन अपने प्डेमी या अपने प्डेमी का पर आप गुस्सा बिलकुल भी न करें आज के दिन अगर उनसे कोई गलती हो जाए तो उनके गलती को आप माफ कर दें क्यूंकि अगर आप माफ नहीं करते हो तो आपका प्डेम शंबंद खराब हो जाएगा और इस वज़ह से आने वाले वक्त में आपको समस्या का शामना काफी ज्यादा करना पड़ेगा इसके बाद है आपका पाडिवाडिक जीवन तो पाडिवाडिक जीवन के दृष्टी कों से आपका शमस्या माणनी है दोस्तों आज के दिन अपने घर पडिवार के लोगों को आप सकारात्मक रास्ता दिखाएं अगर आपके घर पडिवार में कोई विक्ती परेशान है किसी भी कारणवस तानाब में है तो आप सब से पहले उस विक्ती की शहायता करें और अपने पाडिवारिक जीबन को अच्छा करने का प्रयास करें आपके घर पडिवार में जो परेशानी है जो समस्या है उस समस्या का आप शमाधान निकालें ताकि आपके घर पडिवार का माहौल बेहतर हो सके इसके बाद बात करते हैं आपके धन शंपत्ती के बारे में तो पैसों के दृष्टी कौन से आपका शमय सही रहने वाला है आज के दिन आपको किसी अग्यांत स्रोथ से पैसा प्राप्त होगा और उस पैसे से आपके आर्थिक जीबन में जो परेशानी है तो बहुत सी परेशानी आज के दिन खत्म हो जाएगी इसके बाद बात करते हैं आपके श्वास्त के बारे में दोस्तों श्वास्त के दृष्टी कौन से भी आपका समय सही रहने वाला है आज के दिन आपके बौडी में उर्जा का अस्तर काफी जयादा उंचा रहेगा और इस वजह से आपके श्वास्त में कहीं कोई समस्या कहीं कोई परेशानी नहीं आने वाली है आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है काला और नीला आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली यंक है दो यनि की टू इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका समय बहतर और शांदार होगा मित्रों उपाई बहुत सामानी है आज के दिन आप अशनान ध्यान करने के बाद भगवान विश्नों की पूजा करें पूड़े मन से पूड़े आस्था से पूड़े एकागरता के शाथ आपका शमय शांदार हो जाएगा और कहीं कोई समस्या नहीं होगी तो मित्रों यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वेडियो के नीचे जै बजरंग बली कमेंट कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वेडियो में धन्यवाद